किसानों से जुड़े तीन अहम बिल फिलहाल संसद में पेश कर दिए गए हैं। सरकार इन्हें पास कराने की तैयारी में है तो दूसरी तरफ किसान इन बिलों का विरोध कर रहे हैं। कांग्रेस समेत कुछ अन्य दल भी विरोध में हैं। इस पर बीजेपी का कहना है कि कांग्रेस पहले जिन चीज़ों का समर्थन करती थी, अब उन्हीं पर राजनीति कर रही है। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने बुधवार को इस मसले पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने कहा कि मोदी सरकार किसानों की भलाई के लिए काम कर रही है। जेपी नड्डा ने कहा कि सरकार के इन नए प्रयासों से किसानों को बहुत फायदा मिलेगा।
जो लेफ्ट आउट्स हैं, जो बिल्कुल अंतिम पायदान पर खड़े लोग हैं, उनके लिए ही कार्यक्रमों की रचना करते हुए, कार्यक्रमों की रचना के माध्यम से उनको मुख्य धारा में लाना, उनको उनकी सेवा करना, उनको आगे बढ़ाना, उनको एम्पावरमेंट करना, ताकत देना और वह ताकत के साथ खड़े हो सकें, इस बात का सारे नियमों ने और कार्यक्रमों ने और पॉलिसीज ने, प्रोग्राम्स ने इस बात को समर्थन दिया है। आत्मनिर्भर भारत भी जो 20 लाख करोड़ रुपए का पैकेज है, उसको भी हम देखेंगे तो वो हर एक सेक्शन को एड्रेस करता है। आज जब मैं बात करता हूं तो मैं किसान की बात करता हूं और किसान की बात करता हूं तो आत्मनिर्भर पैकेज में भी एक लाख करोड़ रुपए सिर्फ किसान के उत्पाद को बढ़ाना, उसका वैल्यू एडिशन करना, उसको मार्केट में सरलीकरण करते हुए उसको सही दाम मिल सके और वो ठीक ढंग से काम कर सके और अपना उत्पाद बढ़ा सके, इसके लिए इसमें इन्वेस्टमेंट्स करना। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए आज अभी इस पार्लियामेंट में तीन किसानों के दृष्टि को ध्यान में रखते हुए बिल्स आए हैं। एक तो कल लोकसभा में चर्चा होकर पारित भी हो गया, एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट, उसी तरीके से farmers produce trade and commerce act और farmers empowerment and protection agreement on price assurance.
जेपी नड्डा ने कहा कि ये तीनों ही अध्यादेश बहुत दूरदृष्टि वाले हैं, इसलिए हम इन्हें बिल के रूप में संसद में ला रहे हैं और पास कराने जा रहे हैं। नड्डा ने कहा कि ये तीनों ही बिल कृषि क्षेत्र में निवेश बढ़ाने के लिए बहुत लाभकारी हैं। उन्होंने कहा कि आवश्यक वस्तु अधिनियम की बात की जाए तो ये 1955 का है।
भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री जी ने अपने प्रथम और द्वितीय कार्यकाल में हमेशा किसान, गरीब, मजदूर, वंचित, पीड़ित, दलित, शोषित, जो लेफ्ट आउट्स हैं, जो बिल्कुल अंतिम पायदान पर खड़े लोग हैं, उनके लिए ही कार्यक्रमों की रचना करते हुए कार्यक्रमों की रचना के माध्यम से उनको मुख्य धारा में लाना, उनको उनकी सेवा करना, उनको आगे बढ़ाना, उनको एम्पावरमेंट करना, ताकत देना और वह ताकत के साथ खड़े हो सकें, इस बात का सारे नियमों ने और कार्यक्रमों ने और पॉलिसीज ने, प्रोग्राम्स ने इस बात को समर्थन दिया है। आत्मनिर्भर भारत भी जो 20 लाख करोड़ रुपए का पैकेज है उसको भी हम देखेंगे तो वो हर एक सेक्शन को एड्रेस करता है। आज जब मैं बात करता हूं तो मैं किसान की बात करता हूं और किसान की बात करता हूं तो आत्मनिर्भर पैकेज में भी 1 लाख करोड़ रुपए सिर्फ किसान के उत्पाद को बढ़ाना, उसका वैल्यू एडिशन करना, उसको मार्केट में सरलीकरण करते हुए उसको सही दाम मिल सके और वो ठीक ढंग से काम कर सके और अपना उत्पाद बढ़ा सके, इसके लिए इसमें इन्वेस्टमेंट्स करना। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए आज अभी इस पार्लियामेंट में 3 किसानों के दृष्टि को ध्यान में रखते हुए बिल्स आए हैं। एक तो कल लोकसभा में चर्चा होकर पारित भी हो गया, एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट, उसी तरीके से farmers produce trade and commerce act और farmers empowerment and protection agreement on price assurance. ये तीनों जो बिल्स हैं जो अभी लोकसभा राज्यसभा में चर्चा हो रहे हैं, एसेंशियल कमोडिटी बिल तो कल लोकसभा से पारित हुआ है, अब राज्यसभा में जाएगा। ये तीनों ही बिल बहुत दूरदृष्टि रखते हैं और बहुत दूरदृष्टि रखते हुए इन बिल्स को एक्ट के रूप में हम सब लोग पार्लियामेंट में पास कर रहे हैं। यह किसानों के उत्पाद का, प्रोड्यूस का दाम बहुत तीव्र गति से आगे बढ़ाने वाले ये तीनों ही बिल रहने वाले हैं। और उसी तरीके से निवेश हो एग्रीकल्चर सेक्टर में, कृषि क्षेत्र में निवेश को बढ़ाने में ये तीनों ही बिल बहुत महत्वपूर्ण भी हैं और बहुत लाभकारी भी हैं, कारक हैं, इसको हमको समझना चाहिए। अब मैं अगर बात करूं एसेंशियल फूड कमोडिटीज एक्ट की, 1955 का एक्ट है, 1955 का। उस समय हमारे यहां फूड ग्रेन्स की शॉर्टेज थी। 10 मिलियन टन उस समय वीट होता था, आज 10 गुना बढ़ गया है वीट का प्रोडक्शन, 100 मिलियन टन्स हो गया है। उस समय राइस का प्रोडक्शन जो है अभी 4 गुना बढ़ गया है, उस समय 25 मिलियन टन था, आज 110 मिलियन टन है। उसी तरीके से दालों का लगभग 2.5 गुना बढ़ गया है, 10 मिलियन टन से 25 मिलियन टन हो गया है।
तो ये जो बिल आया था वो उस समय था जब शॉर्टेज थी, रेगुलेट करने की जरूरत थी और कोई होर्डिंग ना हो और इसका सही दाम मिल सके, सही समय पर लग सके, इस बात के लिए था। अब इसको डीरेगुलेट करते हुए इसमें कोशिश ये रही है कि एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टांसेस में, अब एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टांसेस क्या है? फेमीन है, वॉर है, अकाल आता है, नेचुरल कैलेमिटी होती है, तो इन सबको ध्यान में रखते हुए इस बिल को बनाया गया है जिसमें ये एक स्मूथनेस आएगी और इसके माध्यम से प्राइवेट सेक्टर भी इन्वेस्ट करेगा, वह भी निवेश करेगा और उसको भी इसमें से एक उत्पाद लेने की इच्छा जाहिर होगी। यह एक इस विषय को हमको ध्यान में रखना चाहिए। उस कि मान लीजिए कि आपने बटैये पर दिया है तो बटैये की भी व्यवस्था उसमें की जाएगी, उस कॉन्ट्रैक्ट में की जाएगी, ताकि ऐसा ना हो कि अब आपने कॉन्ट्रैक्ट कर लिया इसलिए बटैया आ नहीं सकता है। नहीं, बटैया भी आएगा। तो ये बहुत डिटेल सोच करके व्यवस्था की गई है और ये सारी व्यवस्थाएं सरकार के लिए, मंडी के लिए, व्यापारी के लिए नहीं, ये किसान के लिए की गई है। इसको हमको समझना चाहिए। इसमें किसान फोकस में है।
इतना ही नहीं, नड्डा ने कांग्रेस पर भी निशाना साधा। नड्डा ने कांग्रेस को दोहरा चेहरा बताया।
आज कांग्रेस पार्टी इन बिलों का विरोध कर रही है। इसका दोहरा चेहरा है। यह हमेशा हर चीज में इनका काम राजनीति करना है। कांग्रेस को सिवाय राजनीति के और कुछ नहीं आता। यही कांग्रेस थी जिसने 2013-14 में यूपीए की सरकार में अपनी स्टेट गवर्नमेंट्स को, उस समय कर्नाटक में, आसाम में, हिमाचल प्रदेश में, हरियाणा में, मेघालय में फूड और फ्रूट और फूड और वेजिटेबल्स को इसने एपीएमसी से डी नोटिफाई कराया था। एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केटिंग कमेटी से बाहर इन्होंने डी नोटिफाई कराया था।
दीपक कुमार, Punjab Kesari स्टूडियो, Delhi. यदि आप वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो कृपया पेज को लाइक कीजिए। यदि आप वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना हो।